हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है रिचा और आज हम आपको लेकर आए हैं एक बहुत ही टेस्टी हेल्दी रेसिपी, gajar की barfi. तो आइए देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। सबसे पहले कढ़ाई में हम एक कप दूध ले रहे हैं। ये फुल क्रीम दूध है। जैसे दूध में बॉयल आना शुरू होगा, इसमें हम डाल देंगे कद्दूकस की हुई gajar. हमने यहाँ पे gajar को 250 ग्राम लिया है। इसे अच्छे से छील के, धो के कद्दूकस किया है। अब gajar डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिला लेंगे ताकि gajar दूध के संग अच्छे से मिक्स हो जाए। फ्लेम को हमने मीडियम पे रखा है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। इसे लगातार थोड़ी देर हम चलाते रहेंगे। नहीं तो gajar को भूनते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम यहाँ पे डाल रहे हैं चार बड़े चम्मच desi ghee. इसे हम desi ghee में फ्राई करेंगे। आप चाहें डालडा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे अब हम लगातार चलाते रहेंगे क्योंकि मॉइस्चर काफ़ी सूख चुका है, तो ऐसा ना हो कि बैटर हमारा जल जाए। तो इसे हम लगातार चलाते रहेंगे। फ्लेम को हमने मीडियम पे ही रखा है। और अब हम इसमें डाल देंगे शक्कर। तो यहाँ पे हमने 250 ग्राम के हिसाब से 100 ग्राम शक्कर ली है। आप चाहें तो मीठा अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो ये देखिए हमने शक्कर डाल दी है। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब तो बिल्कुल भी इसे हम छोड़ नहीं सकते। फ्लेम को हमने लो पे कर दिया है क्योंकि जो शक्कर है ये पानी छोड़ेगा और जो पानी होगा चिपचिपा होगा क्योंकि ये शक्कर का पानी है, इससे चाशनी बनती है। तो इसलिए इसे हम लगातार अब चलाएँगे और फ्लेम को थोड़ा लो पे रखेंगे। लगातार चलाते हुए शक्कर घुलने का हम वेट करेंगे। जैसे शक्कर घुलेगी थोड़ा लिक्विड ही हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर शक्कर अच्छे से घुल गई है और ये काफ़ी लिक्विड लिक्विड जैसा होने लगा है। इसे हम चलाते रहेंगे लगातार। चलाते हुए इसमें हम डाल देंगे mava. तो हमने 250 ग्राम gajar में 200 ग्राम mava डाला है। थोड़ा सा ये लिक्विड ही हो गया था जब हमने चीनी डाली थी इसमें। अब mava डाल देंगे, इसे थोड़ा सा भून लेंगे ताकि शक्कर भी ऑब्जॉर्ब हो जाए और जो हमारा खोया है ये भी अच्छे से भुन जाए। तो लगातार चलाएँगे। फ्लेम को हमने इस टाइम पे मीडियम पे रख दिया है और आप देख सकते हैं कि खोए ने चाशनी को ऑब्जॉर्ब कर लिया है। थोड़ा सा ड्राई ड्राई होने लगा है, मगर अभी हमें इसे और ड्राई करना है। फ्लेम को मीडियम पे ही रखेंगे और लगातार चलाते हुए इसे फ्राई करेंगे ताकि कोई भी चीज़ तले में चिपके नहीं। अब आप देख सकते हैं कि हमारा जो बैटर है वो काफ़ी थिक होने लगा है। तो इसमें अब हम डाल देंगे गरी का बुरादा। आप यहाँ पे काजू का पाउडर भी ले सकते हैं और इसको मिला लेंगे। गरी का बुरादा हमने एक चौथाई कप लिया है। इससे अच्छा तो फ्लेवर आएगा ही, टेक्सचर भी थोड़ा स्मूथ और थिक हो जाएगा। तो ये देखिए हमने डाल के इसे अच्छे से मिला लिया है। और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा elaichi powder, लगभग एक चौथाई चम्मच। इससे स्मेल भी अच्छी आएगी और फ्लेवर भी थोड़ा अच्छा हो जाएगा। तो हमें सब चीज़ों को आपस में मिला लेना है और देख सकते हैं बैटर काफ़ी थिक हो गया है। अब हम प्लेट लेंगे जिसमें हम इसे सेट करेंगे। तो हमने यहाँ पे एक एल्युमिनियम की ट्रे ली है, इसमें हमने बटर पेपर लगा दिया है, उसे ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर दिया है। अब हम डाल देंगे अपना ये gajar का मिक्सचर और इसको सेट होने देंगे। आप चाहें जब हमने elaichi powder डाला था उसी टाइम पे मेवे भी डाल सकते हैं, पर हम मेवे ऊपर से डाल रहे हैं ताकि वो देखने में काफ़ी अच्छा लगे। सारा बैटर डालने के बाद स्पैचुला से इसको हम सेट कर लेंगे बिल्कुल बराबर से। एजेस को काफ़ी अच्छे से क्लीन करेंगे ताकि वो देखने में भी अच्छी लगे बर्फ़ी और शेप में भी बेटर हो। तो यहाँ पे हमने इसे हल्के हल्के से प्रेस कर दिया है ताकि ये बहुत बढ़िया से जम के तैयार हो जाए। ये अच्छे से सेट हो गई है। ऊपर हम लगा देंगे काजू, बादाम और पिस्ता के स्लाइस किए हुए दाने। तो हमने कुछ इस तरह से लगा दिए इन्हें और हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि ये इसके अंदर अच्छे से जम जाए। इसे हम आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि ठंडा हो जाए और फिर चाहे तो आप फ्रिज में रख दें, चाहे बाहर रख के ही सेट करें। एक घंटे में ये प्रॉपर सेट हो जाएगी, खाने के लिए बिल्कुल तैयार। तो देखिए हमने यहाँ पे लगा दी है इस पर अच्छे से dry fruits. अब इसे हल्का हल्का से हम प्रेस कर देंगे स्पैचुला से ताकि इसके अंदर बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाए। आप कोई भी प्लेट ले सकते हैं, अगर बेटा पेपर ना हो तो सिर्फ नॉर्मल पेपर को भी अच्छे से ऑयल लगा के रखेंगे तो भी ये अच्छे से काम करेगा। तो देखिए एक घंटा हो गया है, अब हम भी इसके पीस काट लेते हैं। इसको हमने एक इंच के टुकड़ों में कट किया है। आप बड़े छोटे तिकोने जैसे चाहें वैसे कट कर सकते हैं। तो ये देखिए हमने इसे कट कर लिया है। अब हम आपको एक पीस दिखा भी देते हैं कि कितना अच्छा शेप आया है, इसका टेक्सचर कितना बढ़िया है, बिल्कुल हलवाइयों जैसा स्वाद है इसका। आप इसे ज़रूर ट्राई करिए और मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये आपके साथ कैसा बना, इसका एक्सपीरियंस आपके लिए कितना अच्छा रहा। तो ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारी बर्फ़ी तैयार है। अगर आपको मेरी ये gajar की barfi पसंद आई हो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you for watching my recipe. I hope you enjoy.